उत्तर प्रदेश की तरह छत्तीसगढ़ राज्य में भी उपचुनाव होने वाले हैं आगामी 23 सितंबर को और सीट है बड़ी दिलचस्प, नाम है Dantewada, जहां पर नक्सली हमले का हम, हमले की हमेशा ही आशंका बनी रहती है। अब इसी हमले में दो नेता जो है शिकार हुए थे और उन्हीं नेताओं की पत्नी जो है इस बार आमने सामने है चुनावी मैदान में। नमस्कार, मैं हूं गायत्री गुप्ता और आप देख रहे हैं S P N nine news. Bhima Mandavi जो बीते साल छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में जीत कर विधायक बने, उनकी पत्नी ojaswi mandavi को टिकट दिया है भारतीय जनता पार्टी ने। उन्होंने नामांकन भी दाखिल कर दिया है। भीमा मंडावी का निधन हो गया था और वो नक्सली हमले में मारे गए थे और उनके खिलाफ कांग्रेस ने आ, महिला उम्मीदवार ही को उम्मीदवार को टिकट दिया है। नाम है देवती कर्मा, जिनकी स्थिति हूबहू ojaswi mandavi की तरह ही है। उनके पति को भी नक्सली हमले में नक्सलियों ने मार दिया था। तो ऐसे में अब बीजेपी और कांग्रेस के बीच है दिलचस्प मुकाबला। हालांकि खबर यह भी आ रही कि इन दोनों के अलावा वहां पर नौ उम्मीदवार और भी मैदान में खड़े हुए हैं, लेकिन फिलहाल कांग्रेस और बीजेपी के बीच कांटे की टक्कर देखी जा रही है। सवाल ये उठता है कि जब अड़सठ सीटें लेकर वहां पर विधायक बनाकर सरकार बनाई है कांग्रेस ने, तो फिर ऐसे में दो हज़ार उन्नीस जो लोकसभा चुनाव हुए थे उसमें फिर दो सीटों पर कैसे सिमट गई कांग्रेस? यानी कि छत्तीसगढ़ में भी कांग्रेस उस तरह से काम नहीं कर पा रही जिस तरह से रमन सिंह ने वहां पर काम करके दिखाया था। और ऐसे में सीधे सीधे जो है एक इमोशनल अपील जो है कांग्रेस की तरफ से भी की गई है और बीजेपी की तरफ से की गई है देवती कर्मा और ojaswi mandavi को टिकट देके। अब ऐसे में कौन जीतेगा उम्मीदवार और ojaswi mandavi के जीतने की बढ़ रही हैं ज्यादा संभावनाएं। और ओजस्वी के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह सहित बड़े बड़े नेता जो है चुनावी मैदान में जो है चुनावी रैलियां करते हुए नजर आएंगे। कांग्रेस की स्थिति अभी कहीं भी पता ही नहीं चल रही है और इसीलिए कहा जा रहा है कि ojaswi mandavi की जीतने की संभावनाएं ज्यादा है। लेकिन क्या वाकई ojaswi mandavi जीत पाएंगी? बात करूंगी एडिटोरियल हेड एडविन वन सर के साथ। सर, आपका स्वागत है। कितना लगता है कि ojaswi mandavi को जो टिकट दिया है, एक इमोशनल अपील तो फिलहाल बीजेपी और कांग्रेस दोनों ने की है, किसकी अपील में दम है?
देखिए, पहली बात तो गायत्री पूरे रुख को हम ज़रा देखें, क्योंकि छत्तीसगढ़ की बात आप कर रहे हैं तो मुझे याद आ रहा है कि वो वक्त जब एक साथ जो है मध्य प्रदेश और राजस्थान और छत्तीसगढ़ समेत पांच राज्यों में चुनाव हुए थे और इसमें से तीन राज्य जो मुख्य जो बात करें थे उसमें से तीनों में कांग्रेस को बड़ी सफलता हाथ लगी थी।
हम्म। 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 हम्म।
इसमें छत्तीसगढ़ की अगर बात करें तो यहाँ पर तो बम्पर तरीके से कांग्रेस को सीटें मिली थी। अगर आपको या मुझे याद है ठीक से तो कम से कम नब्बे में से अड़सठ सीटें शायद कांग्रेस के पक्ष में थी, जो बहुत बड़ा आंकड़ा बन जाता है, बहुत बड़ा एक जन समूह, जन सैलाब कहते हैं, वो कांग्रेस के पक्ष में आ जाता है।
हम्म।
और वो भी ऐसे दौर में जब मोदी मैजिक लगातार हर जगह पे काम कर रहा था गायत्री। लेकिन उसके बाद ज़रा आप देखिए, उसके बाद ज़रा आप चीज़ों को ज़रा नापिए और भांपिए, क्योंकि तीन महीने के बाद या चार, लगभग चार महीने के बाद इलेक्शन होता है लोकसभा का, और उसमें कांग्रेस को फिर से मुंह की खानी पड़ती है, यानी कि ग्यारह में से नौ सीटें कांग्रेस गंवा देती है और महज दो पर अपनी इज्जत बचा पाती है।
हम्म।
तो गायत्री ज़रा आप देखिए कि जिन राज्यों में भी, और इससे अगर रिलेट करें अगर मध्य प्रदेश को, राजस्थान को भी, तो राजस्थान में भी समूची सीटें कहीं ना कहीं कांग्रेस को गंवानी पड़ी, वहाँ पर भी कांग्रेस की सरकार पावर में थी। एमपी की अगर बात करें तो वहाँ पर भी लगभग एक सीट बचा पाए नुकुल की मुश्किल से। उसके अलावा अगर उनतीस में से अट्ठाईस सीटों की बात करें तो वो उनको गंवानी पड़ी। यानी कि कांग्रेस जिन राज्यों में तुरंत चुनकर आई थी, जिन राज्यों में तुरंत उसको सफलता हाथ लगी थी, उन राज्यों में भी उसका प्रदर्शन कितना गिरा हुआ था, कितना गिरावट वाला था, ये मेरे ख्याल से सोचने का विषय है।
हम्म।
और जिस तरह से अब Dantewada का जिक्र लगातार हो रहा है, उपचुनाव यहाँ पर होने के समय जो बात चल रही है और दो प्रत्याशी खासकर कांग्रेस और बीजेपी की तरफ से हैं और दोनों की भावुक अपील कहीं ना कहीं लोगों के बीच में नजर आ रही है। लेकिन मौजूदा वक्त अगर देखें, मौजूदा सिनेरियो अगर देखें तो उतना बेहतर कांग्रेस के लिए मेरे ख्याल से साबित नहीं हो पा रहा है, क्योंकि आपने बिल्कुल सही कहा कि रमन सिंह ने बहुत ऐसा काम किया था जिसको लोग अभी भी शायद याद कर रहे हैं, भले ही वो नहीं जीत पाए हों, लेकिन तमाम उनकी स्कीम्स थी, खासकर चावल की स्कीम थी, खाने जो अनाज की स्कीम थी, बहुत लोग उसको लोगों ने पसंद किया था उसको, और फिर भी वो नहीं जीत पाए।
हम्म।
लेकिन अब जिस वक्त ऐसा माना जा रहा था कि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान में कांग्रेस बेटर प्रदर्शन करेगी लोकसभा चुनाव में, इनमें भी उसको मुंह की खानी पड़ी।
हम्म।
यानी कि नज़र गायत्री यही आ रहा है कि कांग्रेस अब वो कांग्रेस नहीं है जो अपनी चीज़ों को मजबूती से पकड़ सके, क्योंकि जो चीज़ उसके पास आती भी वो भी उसके हाथ से फिसल कर चली जाती है। तो जैसा कर्नाटक में हम लोग देख रहे हैं, उसके बाद मध्य प्रदेश में भी जिस तरह से रार मची हुई है, आपस में आफत मची हुई है, आपस में लगातार गुटबाजी देखने को मिल रही है, वो कहीं ना कहीं इम्पैक्ट डाल रहा है कि कांग्रेस में अब आपस की जो तालमेल होती है, आपस की जो सहमति होती है, आपस की जो रिस्पेक्ट होती है, वो शायद कहीं ख़त्म होती जा रही है। उसी के नतीजा कहीं ना कहीं ये है कि कांग्रेस को हर जगह मुंह की खानी पड़ रही है।
जी वाकई कांग्रेस को मुँह खानी पड़ रही है, लेकिन इस बार Dantewada उपचुनाव भी काफी दिलचस्प है और अगर देखा जाए ojaswi mandavi के लिए बहुत बड़े-बड़े नेता जो हैं चुनावी मैदान में उतर रहे हैं, तो ऐसे में क्या लगता है कि कांग्रेस बहुत कमजोर हो गई है, बौनी साबित हो रही है?
जी बिल्कुल। देखिए बिल्कुल, ओजस्वी की आप बात कर रहे हो, जाहिर बात है बीजेपी की तरफ से उनका नाम बड़ा नाम है और सही कहा आपने कि तमाम बड़े चेहरे खासकर पीएम मोदी से लेकर और भी बड़े-बड़े चेहरे उनके समर्थन में बातें करते हुए नजर आ रहे हैं, तो बिल्कुल इम्पैक्ट तो कहीं ना कहीं पड़ेगा ही।
हम्म।
और साथ में जिस तरह से कांग्रेस अपनी जो मजबूती थी उसको जो खोती जा रही है, वो भी एक बड़ी परेशानी का सबब बनता चला जा रहा है, क्योंकि इतनी बड़े बहुमत के साथ में इतनी बड़ी सीटें लेने के बावजूद भी अगर कांग्रेस अपनी पकड़ कमज़ोर कर रही है, कांग्रेस अगर वो मजबूती नहीं दिखा पा रही है, इसका मतलब ये है कि वो लोगों के विश्वास पर उतनी पुख्ता तौर पर खरी नहीं उतर पा रही है।
हम्म। हम्म।
उनकी जो पॉलिसीज है, उनके जो तरीके हैं, जो वायदे उन्होंने मैनिफेस्टो में किए थे, उससे वो फिलहाल कोसों दूर नजर आ रहे हैं।
हम्म।
इसी को लेकर पूरा माहौल बना हुआ है और कहीं ना कहीं लोग जो है बीजेपी के पक्ष में जाते हुए नजर आ रहे हैं।
हम्म। इसमें कहा जा रहा है कि कांग्रेस जो है अपने आठ महीने के कार्यकाल को दोहराएगी, जनता के सामने लेकर जाएगी और कार्यों को बताएगी कि हमने कैसे कैसे काम किया।
जी।
अगर यही काम कर रहे थे तो लोकसभा में भी जीत जाते फिर तो।
वही मैं कहना चाह रहा हूँ आपसे, ब- यही बात मैंने रखने की कोशिश की, क्योंकि गायत्री अगर हम पूरे मा- माहौल को देखें तो महज तीन से चार महीने के अंदर ऐसा क्या आपने अ, ख़राब कर दिया, ऐसा क्या आपने कोई अच्छी पॉलिसी नहीं डेवलप की कि लोग इतना नाराज़ हो गए आपसे। और अ, लगभग लगभग नौ सीटें आपने गंवाई हैं ग्यारह में से, इसका मतलब ये है कि जनता ने आपसे ऊपर से भरोसा कहीं ना कहीं खो दिया है। तो ये बड़ा प्रश्न है, बड़ा सवाल इसको लेकर है। महज इस Dantewada सीट की अ, हम चर्चा नहीं कर सकते इसमें, क्योंकि ये तो एक एग्जाम्पल हो सकता है कि चलिए अगर बीजेपी को ये सीट मिल भी गई तो ये कोई एक अलग बात हो जाएगी।
हम्म।
लेकिन जिस तरह से लोकसभा में अ, प्रदर्शन कांग्रेस का रहा है गायत्री, वो कम से कम यही बता रहा है कि अब कांग्रेस की पकड़ बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं रही है।
हम्म।
जिस मजबूती के साथ में कांग्रेस छत्तीसगढ़ में आई थी वो मजबूती मेरे ख्याल में खो दी है।
जी वाकई, और नक्सली हमले में दोनों के पति मारे गए थे, तो ऐसे में अब दोनों ही जो उम्मीदवार हैं, महिला उम्मीदवार, वो एक दूसरे पर इन्हीं नक्सली हमलों को लेकर एक दूसरे पर जमकर आरोप प्रत्यारोप लगाएंगे, तो आपको लगता है भारी कौन पड़ेगा?
जी। देखिए देखिए बिल्कुल ओजस्वी की बात करें तो लगातार उनकी चर्चा ज़्यादा है, क्योंकि बड़े स्तर पर उनके नामों के जो है ब-, ब-, लिए जा रहे हैं और बड़े लोग उनके नाम को ले रहे हैं, तो जाहिर बात है कहीं ना कहीं इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आ रहा है। और आपने नक्सलवाद का जिक्र किया गायत्री, बिल्कुल ये समस्या बहुत समय से बनी हुई है। तमाम राजनीतिक दल, तमाम सरकारें लगातार इसको सुलझाने की कोशिश में लगी रही हैं, लेकिन इस पर अभी तक कोई पुख्ता तौर पर काम नहीं कर पाया, चाहे उसमें बीजेपी के नेता हों, चाहे उसमें कांग्रेस के नेता हों, तमाम नेताओं को अपनी जान गंवानी पड़ती है और अब लगातार इसको सुलझाने की कोशिश हुई है, लेकिन उसका कोई बहुत ज़्यादा असर पड़ता हुआ नज़र नहीं आया है। तो क्या आने वाले दिनों में बिल्कुल जिस तरह से दोनों महिला नेता हैं, दोनों जिस तरह से मैदान में है, कांग्रेस बीजेपी मैदान में है, तो क्या इन जो अपील इनकी तरफ से की जाएगी, भावुक अपील इनकी तरफ से की जाएगी, उस पर जनता किस पे ध्यान लगाएगी। लेकिन हाँ, जिस तरह का माहौल कांग्रेस के खिलाफ मैं कहूँगा एक तरीके से बना हुआ है, क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा खुश नहीं हैं, क्योंकि आपको अगर इतने बड़े बहुमत के बाद भी अगर जनता जो है अर्श से फर्श पे गिराती है, इसका मतलब आपको सोचने की ज़रूरत ज़रूर है। भले ही आप महिला के नाम पर या जिस तरह से उनके पति उनकी डेथ हुई उसके नाम पर भले ही आप लोगों को भावुक अपील के ज़रिए अपने करीब लाने की कोशिश करें, लेकिन ये काम के ज़रिए नहीं हो सकता, क्योंकि काम आपको करना पड़ेगा।
हम्म।
अगर आप काम नहीं कर पा रहे हैं तो हशर फिर वैसा ही हो सकता है।
जी वाकई हश्र तो वैसा ही हो सकता है। और देखा जाए छत्तीसगढ़ राजस्थान में वनस्पत वही स्थिति नजर आई, वही मध्य प्रदेश में तीनों जगह कांग्रेस की सरकार है।
जी। बिल्कुल।
लोकसभा चुनाव में कोई अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया बीजेपी, तब भी वहां पर सुपड़ा साफ करेगी कांग्रेस का। एक इक्का दुक्का सीटें कांग्रेस जीत पाई है राजस्थान और छत्तीसगढ़ में देखे तो बीजेपी का परफॉर्मेंस बहुत बेहतर रहा है और मध्य प्रदेश में निस्संदेह बहुत बेहतर रहा है। तो कांग्रेस फिर किस दम पर दंतेवाड़ा उपचुनाव जीत सकती है?
देखिए बिल्कुल यही बात हो रही लगातार गायत्री। देखिए चुनाव सिर्फ एक ही चुनाव हारना, एक सीट पर चुनाव हारना जीतना की मायने नहीं होता है।
हम्म।
मसला ये होता है कि पूरे राज्य में, पूरे देश में आपकी पकड़ किस तरह की। और सही कहा आपने कि जिस तरह से हम राजस्थान की बात करें, सचिन पायलट के नाम पर लोग कम से कम जो है सरकारों को जो के खिलाफ जाकर वोट दिया, सचिन पायलट के नाम पर उन्होंने जो कांग्रेस पार्टी को वोट दिया, समर्थन दिया, उसके बाद भी जब सचिन पायलट को सीएम नहीं बनाया गया तब भी लोगों में खासी नाराजगी देखने को मिली। फिर भी सब ठीक था, लेकिन जिस तरह से अशोक गहलोत सीएम बने उसके बाद जिस तरह से लोगों का मोह भंग हुआ है, वो कहीं ना कहीं हार का जिम्मेदार जिम्मेदार बनी है वो वजह, और कोई भी सीट कांग्रेस वहां पर बचा नहीं पाई। इसी तरह से आप मध्य प्रदेश में देखेंगे तो कमोबेश वैसी स्थिति वहां पर भी नजर आई। तो एक आध सीट अगर बचा भी ली तो कोई बहुत बड़ा काम आपने नहीं किया, यानी इतने बड़े चेहरे, वो भी सुरक्षित सीट, और इतने बड़े चेहरे होने के बावजूद, ज्योतिरादित्य सिंधिया जैसा नाम होने के बावजूद फिर भी वो भी अपनी सीट नहीं बचा पा रहे।
वो भी सुरक्षित सीट, हम्म। गुना से हार गए।
इसका मतलब ये किस तरह से लोगों में असंतोष होगा आ, सरकार को लेकर। तो जाहिर बात है कहीं ना कहीं ये सोचने का विषय कांग्रेस के लिए भी है कि मामला सिर्फ Dantewada नहीं है, मामला इस समय पार्टी का जो संगठन कमजोर हो गया उसका मामला है। और क्या एक आध इलेक्शन हार कर जीत कर वो पार्टी कमज़ोर या ताकतवर नहीं हो सकती, उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़मीनी लेवल पर जाकर आपको काम करना पड़ता है। और सोचनीय प्रश्न ये है गायत्री कि क्या वजह हो रही है कि लगातार लोग कांग्रेस के खिलाफ जाते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि यही वो लोग थे जिन्होंने कांग्रेस को नब्बे में से अड़सठ सीटें जिताकर दी थी।
जी वाकई छत्तीसगढ़ में तो फिलहाल अड़सठ सीटों पर काबिज है कांग्रेस सरकार और पंद्रह सीटें बीजेपी जीतने में कामयाब हुई थी छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में, लेकिन फिलहाल लोकसभा चुनाव में उलट स्थिति हो गई, ग्यारह सीटों में से नौ पर बीजेपी और दो पर कांग्रेस आ गई। अब ऐसे में क्या लगता है, इमोशनल अपील तो दोनों पार्टियों ने की, किसका दबदबा ज्यादा रहेगा इस पर?
जी। मुझे लगता है कि अगर बिल्कुल जाते जाते मैं जवाब देना चाहूँगा और गायत्री बिल्कुल जिस तरह का माहौल नज़र आ रहा है, जिस तरह का पूरा का पूरा इस समय बीजेपी का एक तरीके से रसूख और मजबूत होता चला जा रहा है, वो बता रहा है काफ़ी की हद तक कि क्या यहाँ पर बीजेपी के चांसेस ज़्यादा हैं।
जाते जाते जवाब दीजिए। जी वाकई ojaswi mandavi के जीतने की ज्यादा संभावनाएं बन रही हैं, लेकिन अब ये देखना दिलचस्प होगा कि बीजेपी की तैयारियों को आगे कांग्रेस बौनी साबित होती है या कांग्रेस भी कोई बड़े बड़े स्टार प्रचारक उतारती है देवती कर्मा के पक्ष में। लेकिन हाँ, अगर कांग्रेस की तरफ से समर्थन देवती कर्मा को नहीं मिलता है, अगर वो चुनाव हारती हैं तो जाहिर सी बात है ठीकरा कांग्रेस पर ही फोड़ा जाएगा, क्योंकि उन्होंने देवती कर्मा का सपोर्ट नहीं किया। बस इमोशनल अपील यहाँ पर काम नहीं आएगी कि देवती कर्मा के पति मारे गए थे, इसलिए इस, इस, इस बात पर अगर जनता वोट दे दे तो कहीं ना कहीं ojaswi mandavi भी इसी बात पर जो है वोट बटोर सकती हैं। अब दोनों ही महिला नेता की स्थिति जो है बहुत कमोबेश एक जैसी है। अब ये देखना होगा कि बीजेपी भारी पड़ती है दंतेवाड़ा उपचुनाव पर या फिर कांग्रेस भारी पड़ती है। नमस्कार।